स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में हम आपको लुसेंट जीके का पार्ट वन लेके आ रहे हैं यहाँ पर ये वीडियो होगी खास करके UPAAC के परिछाओं के लिए UPAAC के जो 10 प्लस 2 लेवल के एकजाम है उन सब तक के परिछाओं के लिए ये वीडियो आपके लिए बेहत फायदे मन्द होगी और इस तरह की हम 5 वीडियो लेके आएंगे इसका मतलब कि कुल मिला के हम 1000 प्रस्ण कबर करेंगे और इस वीडियो में लगबख 200 प्रस्ण कबर किये जाएंगे तो आपको बता दें कि इसके और भी पार्ट आलरेडी अपलोड है आप उनको देखना चाहते हैं तो आपको उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर जाफ चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए सुरू करते हैं ये वीडियो और ये वीडियो होगी लुसेंट जीके के लिए और यहाँ पे जो प्रश्न कवर किये गया है उनकी संख्या है दोसो वीडियो सुरू करें उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे जरूर लाइक करिए और बगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति कहां पर हुई थी तो बगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में और यह बोध गया कहां पर है तो यह है बिहार में अगला की आरे समाज की अस्थापना किसके द्वारा की गई थी तो आरे समाज की अस् स्वारस्वति के द्वारा अब स्वामी दयानन स्वारस्थि के बारे में यह भी पूछा जा सकता है कि स्वामी दयानन स्वारस्थि का जो बच्पन का नाम क्या था इनका बच्पन का नाम था मूल संकर अगला कोश्चन की पंजाबी भासा की लिपी कौन सी है तो पंजाबी भासा की जो लिपी है उसको कहते हैं गुरु मुखी जो हिंदी भासा की लिपी है वो गुरु मुखी नहीं होती है वो होती है देव नागरी लेकिन पंजाबी की लिपी होती है गुरु मुखी अगला कोस्चन की भारत की मुख्य भूमिकायोगा दशिर्टम किनारा पूछा जाएगा तो कन्या कुमारी और दशिर्टम पॉइंट पूछा जाएगा तो इंद्रा पॉइंट ये थोड़ा सा डिफरेंस है आप इसे देख लेंगे अगला कोश्चन की भारत में सबसे पहले सूरी किस राजी में निकलता है तो सबसे पहले सूरी निकलता है और राचर प्रदेश में और डूपता कहाँ पर है तो गुजरात में अगला कोश्चन की इंसुलीन का प्रयोग किस बिमारी के उप्चार में होता है तो इंसुलीन का में होता है मधुमे में जिसे आप सुगर करते हैं अगला की मधु बिहु किस राज़ का प्रसित तेवार है बिहु तो बिहु है असम का तो इस तरह की question को आपको अच्छे से याद करने की जूरुत है अगला question कि कौन सा vitamin आवले में प्रचूर मात्रा में मिलता है तो जो आवला होता है य arrogant होता है और खटे फलों में vitamin C पाया जाता है अगला question कि भारत का प्रथम governor general कौन था तो governor general था प्रथम billion batik इससे direct question पूछा जाता है सबसे पहले किस देश में हुआ बारत में नहीं आपको भी सुस्तर पर बताना है तो कागज का अविश्कार सबसे पहले किया गया था चीन के दरा गौतम बुद्ध के बच्पन का नाम क्या था तो गौतम बुद्ध के बच्पन का नाम था सिदार्थ, जब इनको ग्यान के प्राप्ति हो गई, तब से इनको बुद्ध कहा जाने लगा, अगला कि भारत में ससस्त्र बलो का सरवच सेनापती कौन होता है, तो ससस्त्र बलो यानि कि जल, ठल और वायू, मतलब भारत में ती ये की कमी से इसमें रात को दिखाई नहीं देता है, अगला कोश्चन की पोगल किस राजी का तेवार है, तो ये है पोगल तमिल नाडू का, इसी तरह आपने अभी बिहू देखा था, जो की असम का था, उसी तरह ओडम पूछा जाता है, ओडम, तो ये होता है केरल का, भा कोश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, अगला कोश्चन की गिद्धा और भांगड़ा किस राज के लोग निरते हैं, तो गिद्धा और भांगड़ा पंजाब के हैं, हमने अभी आपको बताया है, अगला कोश्चन की टेली बीजन का विस्कार किसके द्वारा किया गया था, यह है जान लोगी बेर्ड इसे आप कहीं कहीं जेल बेर्ड भी देखे होंगे जेल बेर्ड अगला कोश्चन की भारत की प्रथम महिला सासिका कौन थी तो पहली महिला सासिका थी रजिय सुल्तान और यह बनी कप तो 1236 में कप तक रही तो 1240 तक यह इल्थू तमीज की इल्थ अगला कोश्चन की मशली किसकी साहता से सास लेती है तो यह लिया जाता है मशली के द्वारा गलफडों से अगला की इंकलाप जिंदाबाद के नारा किस ने दिया था तो इंकलाप जिंदाबाद के नारा दिया गया था भगत सिंग के द्वारा अगला कोश्चन की ब्लाग में निहत्य एक सभा कर रहे थे और उस समय का जो जनरल था जनरल डायर जनरल डायर उसने निहत्य लोगों पर गोली चलाने का अधिश दे दिया और जिससे लगबग एक हजार लोग भारतिय मारे गए थे अगला कुश्चन के 1949 में कांग्रेज छोड़ने के बाद सु सुबास नबूस के द्वारा फारवर्ड ब्लाग की अस्तापना की गई थी 1949 में अगला कुश्चन की पंजाब केसरी किसी कहा जाता है तो पंजाब केसरी कहा जाता है लाला लाजपतराय को अगला कुश्चन की सांडर्स की हत्या किस ने की थी सांडर्स की हत्या की गई थी भगत सिंह के द्वारा अगला कोश्चन की 1857 इसभी के बिद्रों में किसने अपना बलजान सबसे पहले दिया तो यह दिया गया था मंगल पांडे के द्वारा अठारा सो संतावन में जो अंगरेज थे उसमें यह सैनिक हुआ करते थे मंगल पांडे मंगल पांडे वहाँ सैनिक हुआ करते थे लेकिन इन्हें जो गन मिली थी उसमें गाय के चर्वी वाली कार्तुस लगाई गई थी और जब जस्ती इन लोगों से उसे योज करना था इससे गुशा के जो मंगल पांडे थे अपने बड़े अधिकारी की गोली मार का अत्या कर दी जिससे की बाद में इनको पांसी दे दिया गया अगला कोश्चन की भारत की पहली महिला राजपाल कौन थी तो भारत की पहली महिला राजपाल थी सरोजिनी नाइडू सरोजनी नाइडू कहां की पहली महिला राजपाल थी ये भी पूछा जा सकता है तो सरोजनी नाइडू उत्तर प्रदेश की राजपाल बनी थी और ये भी पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश या फिर भारत का सबसे पहला महिला मुख्य मंतरी कौन है तो महिला मुख्य म तो यह है स्वंतोस यादो, यह भारती मजिला है, अगला कि ब्रह्म समाज की अस्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ब्रह्म समाज की अस्थापना की गई थी, राजाराम मोहन राय के द्वारा, यह भी पूछा जा सकता है, कि जो सती प्रथा था, उसको अंत करने में कि समाज मौल संकर अभी आपने बारे में पड़ा है इनका मूल नाम मूल संकर था, अगला कोश्चन की रामकिष्ण मिश्ण के अस्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो यह है स्वामी विवेकानन्द, और स्वामी विवेकानन्द के गुरू का नाम था, रामकिष्ण मिश्ण, अब यह कहां पे अस्थापना की गई थी, तो अगला कोईशन की सिख्धर्म का संच्थापक किस सिख्ध गुरु को माना जाता है तो यह माना जाता है गुरु नानक को अगला question की सिखो का प्रमुक्तेवार कौन सा है तो सिखो का प्रमुक्तेवार है बैसा की तो तेवारों से question अकसर पूछे जाते हैं अगला question की लवपुरुस किस मापुरुस को कहा जाता है तो इससे कहा जाता है सरदार बल्ला बाइप पटेल को लावपुरुस कहा जाता है और अगर आपको याद हो तो इन्हीं की एक स्टैचू बनी है गुजरात में उसे कहा गया है स्टैचू आफ यूनिटी जो कि दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू है अगला कोश्चन की नेता जी किस महापुरुस को कहा जाता था तो नेता जी सुभास नबुस को कहा जाता है अगला कोश्चन की दिल्ली इस्टित लाल बादुर सास्त्री की समाधी का क्या नाम है तो लाल बाहाद और सास्ति की जो समाधी है उसे विजेगाट कहते हैं और जो महात्मा गांधी की समाधी है उसे क्या कहते है महात्मा गांधी कमेंट करके बताइए इन्हें कहते हैं राजगाट अकला कोश्य है कि महाबार्थ के रचैता कौन थे तो महाबार्थ के रचयता थे महरसी बेदव्यास इसी तरह पूछा जाता है कि रमायड के रचयता कौन है रमायड तो इसके रचयता थे बालमेकी ये भी पूछा जा सकता है कि राम चरित मानस के रचयता कौन है तो इसके रचयता है तुलसी डास अब ये भी पूछा अगला कोश्चन कि आर्थ सास्ट नामक पुछतक किस ने लिखी थी तो यह लिखा गया था चाणक के द्वारा जिनको कौटे लिभी क्या जाता है अब जो यह अर्थ सास्ट का मतलब कि यह एकोनामिक्स वाली बुक नहीं है यह एकोनामिक्स वाली बुक नहीं है इसका संबन्ध राज वेवस्ता से है यहाँ पर यह बताया गया है कि एक राजा को अपना राज कैसे चलाना चाहिए अपने दुसमनों के साथ कैसा वेवार करना चाहिए अगला कोश्चन की जय जवान जय किसान का नारा किस ने दिया था तो ये दिया गया था लाल बहादूर सास्त्री के द्वारा अगला कोश्चन की समिजान सभा का अस्थाई अधक्ष कौन था तो अस्थाई अधक्ष से डाक्टर राजिंदर प्रसाद अब कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि ओ अस्थाई अध्यक्ष कौन था तो ये थे डाक्टर सचितानंद सिन्हा ओ अस्थाई और अस्थाई डाक्टर राजेंदर प्रसाद जो की बाद में चलके पहले राष्टपति बने अगला कोशन की समिधान सभा की प्रारूप समीति के अधक्ष कौन थे तो प्रारूप समीति के अधक्ष थे डाक्टर भीमराव अमबेटकर जो की भारत सरकार के पहले कानून मंत्री बने लाब मिनिस्टर अगला कोशन की 200 रेट क्रास दिवस किस्तिती को मनाया जाता है तो 200 रेट क्रास दिवस मनाया जाता है आठ मई को अगला की अंतराश्टी महिला दिवस किस्तिती को मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है आठ मार्च को देखिए इस तरह का जो day होता है इस पे अकसर question पूछा जाते हैं तो आप इसे अच्छे से याद कर लेंगे अगला की चेतफल की दिश्टी से भारत में सबसे चोटा राज कौन सा है जो चेतफल की दिश्टी से सबसे चोटा है गोवा सबसे बड़ा है राजस्थान अब ये पूछा जा सकता है कि जन संख्या के दिश्टि से सबसे बड़ा कौन है इंडिया में तो ये है यूपी अगला कोश्चन की ओडम किस राज़ का प्रसित्यवार है तो ओडम है केरल का अगला है की दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी तो दिल्ली भारत की राजधानी बनी 1911 में कहीं कहीं आपको 1912 भी उत्तर मिलता है ऐसा इसलिए है क्योंकि जो किंग जार्ज पंचम भारत आया था 1911 में उस समय नौमबर दिसंबर का महीना था और ये उस समय घोषडा की गई थी 1911 में 1911 में घोषडा की गई थी लेकिन पूरा काम होते होते 1912 आ गया तो इसलिए ये दोनों उत्तर कहीं कहीं मिलता है अगर उत्तर में 1911 और 12 दोनों है तो आप 1911 को ही ट्रिक करेंगे बढ़ते हैं आगे अगला कोश्चन है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है तो सबसे चमकीला ग्रह है सुक्र अब सुक्र के बारे में आप जान लेजिए इसे पृतिवी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि ये पृतिवी से सबसे नजदिक है आप देख सकते हैं कि पहला है बूद सुक्र पृतिवी मंगल तो देखिए कभी कभी ये क्योंकि पूछा जाता है कि पृतिवी से सबसे नजदिक कहन है सुक्र या फिर मंगल तो पृतिवी से ज़्यादा नजदिक है सुक्र इसे पृतिवी के जुड़वा बहन भी कहा जाता है ये सुरी का एक चक्करलग बग 225 दिनों में पूरा कर देती है और जो धरती है मतलब प्रतिवी है 365 दिन में पूरा करती है अगला कोश्चन कि भारत का राष्टी पसु कौन है तो यह है बाग राष्टी पच्छी मोर और राष्टी जली जीव इसका नाम है गंगा की डालफीन राष्टी फल आम राष्टी फूल कमल राष्टी पेंड बरगद राष्टी खेल आकी अब आप राष्टी मिठाई का नाम बताईए हमें कमेंट करके राष्टी मिठाई इसका नाम आप हमें कमेंट करके बताईए देखते हैं कौन-कौन इसका उत्तर दे पता है अगला कोशन है कि भारत के राष्ट के जंडे की लंबाई और चोड़ाई का क्या उनुपात है तो इसका उनुपात है तीन संबंदे दो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो की नेशे जो लाइक का बटन है उसे दबा कर इसे लाइक कर दीजिए और हम आपको बता दें कि इसके और भी पार्ट आलरेडी अपलोड है आपको उनका लिंक चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और कुछ पार्ट इसके जल्दी से अपलोड कर दिये जाएंगे तो आप इसे जरूर लाइक करिए अगला कोश्चन है कि राष्टगान किसने लिखा है तो राष्टगान लिखा गया था रभीन धनाथ टैगोर के द्वारा अब राष्टगान का मतलब क्या होता है तो जन्गर्ड मन जो यह होता है जन्गर्ड मन इसको कहते हैं राष्टगान इसकी अउधी कितनी होती है तो यह बावन सकेंड में गाया जाता है अब जो राष्ट गीत है इसको कौन लिखा है तो इसको लिखा गया है बंकिन चन चतर जी के द्वारा राष्ट गीत किसे कहते हैं तो बंदे मातरम को तो देखिए यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं होना है राष्ट गीत मतलब की बंदे मातरम और राष्ट गान मतलब की जन अगला कोश्चन की मातमागादी को राष्ट पिता सबसे पहले किसने का तो यह का गया था नेता जी सुभास्चंद्र बोस के द्वारा अगला की राष्टी पंचांग कौन सा है तो यह सक संबत राष्ट गान की अवधी कितने होती है तो यह बाउन सकेंड यह हम आपको अलड़ी बता चुके हैं रेडियो एक ट्यूता की खोश किसने की थी यह किया गया था हेनरी बेकुलर यह फिर बेकलर के द्वारा अगला कोश्चन की पेसमेकर का संब्द सरीर के किसंग से है तो यह है रिदय से पेसमेकर का संब्द रिदय से है अगला कोश्चन की मानोसरी के किस गरंती को माश्टर गरंती कहा जाता है तो यह प्यूस गरंती कार्बन का सबसे अधिक सुद्ध रूप कौन है तो यह हीरा हीरा को कार्बन का अपरूपक भी कहा जाता है यह कोश्चन कई पर राजंटन ही मिलता है अगला के किस दातु का प्रियोग मानो द्वारा सबसे पहले किया गया तो इस ये किया गया था ताबा के द्वारा अंतरिस यार्थरी को बाय अकास कैसा दिखाए जेता है तो बाय अकास दिखता है काला, दुर्बीन काविस्कार सबसे पहले किस ने किया मतलब यह किस ने किया तो यह किया गया था गैलेलियों के द्वारा अगला कोश्चन कि दिल्ले इस्तिक महात्मा गाजी की समाधी का क्या नाम है तो इनका नाम है राजखाट जिससे कि हम अभी आपको सुरू में बता चुके हैं भारत की पहली रेल कहां से कहां तक चली तो पहली रेल चली थी ती मंबऑी में और यह मंबऑी से लेकर थाड़े तक चली कुल मिला के 33 किलो मीटर अगला कोईश्चन की भारत में पहली बार मेट्रो रेल से वाग किस नगर में सुरू की गई तो ये किया गया था कुलकत्ता में अब ये भी पूछा जा सकता है कि मेट्रो मैन किसे काते हैं मेट्रो मैन तो स्री धरन को मेट्रो मैन कहा जाता है ये आप याज रख लेंगे इसको अगला क्वेशन की भारत में रिल का आरंब किस्टन में हुआ अठारो सो तिरपन में परतम भारती अंतरिची आतरी कौन थे तो ये थे राकेश सर्मा ये 1984 में गये थे किसके मदद से तो रूस के बारत की परतम महिला मुख्य मंतरी कौन थी तो ये थी सुचेता कि प्लानी ये भी पूछा जा सकता है कि कहा कि थी तो ये थी उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश की पहली महिला राजेपाल का नाम बताईए सरोजिनी नाइडू ये भी थी उत्तर प्रदेश की जो कि इंडिया में सबसे बड़ा है जन संक्या की दिश्टिस है और फिलाल में इस समय लगबग 20 करोड यहां की जन संक्या है यह है 2011 के अनुसार अगला क्वेश्चन की हज़ड़ा के प्रथामोखी मंतरी कौन थे तो यह थे पंडित भगवत दयाल सर्मा संयुक्त राश्टरंग की अस्थापना कब हुई थी यह की गई थी 24 अक्टूबर 1945 में और इस समय संयुक्त राश्टरंग में कुल मिलाकर 193 देश सधस्या है यह कुछ दिनों के बाद नंबर बढ़ भी सकता है तो आप कुई भी पेपर देने जाएं तो इसे अच्छे से देख के जाएं अगला कोश्चन की संयुक्त राश्टरंग का मुख्याले कहां परिस्तित है तो यह है अमेरिका यानि की न्यूवियार्क में अगला है कि संयुक्त राश्टरंग के पहले महासरी कहां थे यह थे ट्रिगवेली संयुक्त राश्टरंग में कुल मिला के कितने देश सदस्य हैं तो यहाँ पे 193 और यहाँ पे जो सुरच्छा परिस्द है संयुक्त राश्टरंग में उसमें कितने देश सदसे होते हैं तो देखिए यहाँ पे कुल मिला के 15 सदसे होते हैं जिसमें से 5 होते हैं अस्थाई 10 होते हैं और अस्थाई जो 5 अस्थाई है इनका चुनाओ नहीं होता है यह हमें साब बने रहेंगे लेकिन जो दस और अस्थाई होते हैं इनका चुनाव हर दो साल पे होता रहता है अब पुछा है कि सन्युक्त राश्ट्रंग सुरच्छा परिस्त में कुल मिला के और अस्थाई कितने सदस्य हैं तो अस्थाई किस्थाई कितने हैं तो अस्थाई कितने हैं पहले थे अब ये भी पूछा जा सकता है कि जो एंटोनियों गुटरेस हैं ये कहां के हैं तो ये हैं पूर्थगाल के भारत में सबसे पहला पूर्थगाली कब आया था तो 1498 में इस तरह आप लाइन बै लाइन बना के याद कर सकते हैं अगला एक स्युक्त राष्ट महासबा में हिंदी में भासर देने वाले पहले बारतिय कहूं थे ये थे अटल ब्यारी भाजपई जो कि हमारे प्रधान मंतरी भी रह चुके हैं 2004 से पहले हैं अगला कोशियन एक स्युक्त राष्ट राष्ट के सुरच्छा परिसद में जो और स्युक्त राष्ट के लिए चुने जाते हैं तो जो और स्युक्त राष्ट के लिए अगला कोश्यन कि सुन्जुक्त राश्ट शंग का एक सुतिरानबव सु दस्त्य अंसा देश बना यह बनाया दच्छडी सुडान तो देखिए अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दीजिए और आप इसे अपने दोस्तों में सेयर करिए ताकि सबको फायदा हो सके इसके और विपाइट आलेट यह अपलोड है आपको उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा अगला कोश्यन कि किस विटामिन की कमी से खून का रुखाओ बंद नहीं होता है यह बता है विटामिन के हिंदी दिवस कम मनाया जाता है तो मनाया जाता है 14 सितंबर को हिंदी दिवस यहर सल मनाया जाता है और समिधान के किस अनुचेद में हिंदी को राष्ट भासा घोसित किया गया है यह किया गया है 343 में यह भी पुछा जाता है कि समिधान के किस अनुचेद में हिंदी के बारे में तो यह हैं अभिनो विंद्रा और यह निसाने बाज हैं इसी में इन्होंने सुनड़ पतक जीता है अगला कोश्चन कि ओलंपी खेलों का आयोजन कितने वर्सों के बाद होता है तो यह करा जाता है हर चार वर्सों के बाद मतलब कि 1896 से शुरू हुआ और 200 यूद दिखे समय यह नहीं हुआ था बाकी हर चार साल पर यह होता रहता है भारत सबसे पहले कब भाग लिया था तो भारत भाग लिया था 1900 में जब अभी भारत अंग्रिय योगा गुलाम था अगला कोश्चन की सन 2016 में उलम्पिक खेल कहां पर हुए है तो यह हुए रियो डी जेनेरो में अगला की अंतराश्टी मानुआ अधिकार दिवस कम मना जाता है यह मना जाता है हर साल 10 दिसंबर को हर्याडा की कौन सी भाइस की नसल प्रसिद्ध है तो यह मुडरा यह वहां का लोकल क्वेश्चन है आप इसे छोड़ भी सकते हैं हर्याडा के इस इतला मंदिर मस्जित कहा है तो गुर्ण गाओं में और हर्याडा के पर्थमों के मंतरी कौन ते तो यह हैं पंडित भगव सुनाओगा अगला है कि बैरो मेंटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है मतलब कि जो मौसम बिग्ञान के द्वारा बैरो मेंटर लगए जाता है अगर उसका पठ्यां तेजी से गिर रहा है इसका मतलब कि वहां पे तुफान आने वाला है अगला राजी रंगा राष्टि अभ्यारड किस राजमिश्थित है तो यह असम में देखिए इस तरह के जो राष्टि अभ्यारड है इससे भी questions पूछे जाते हैं तो इसलिए इससे संबंदि जो भी questions आ रहे हैं आप उसे अच्छे से याद कर लेंगे अगला कोईशन है कि प्रितिवी अपनी धूरी पर किस दिशा में गूमती है तो प्रितिवी अपनी धूरी पर पच्छिम से पूरब के दिशा में गूमती है इसलिए जो सूर्य होता है हमें पूरो से पच्छिम की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है अगला question है कि उजयन किस नदी के किनारे बसा है तो उजयन बसा है छिप्रा नदी के किनारे अब आपको बता है उजयन के बारे में यहाँ पे कुम्ब मेला का भी आयोजन होता है भारत में कुल्मिला के चार जगा पे कुम्ब मेला लगता है पहला है प्रयागराज दूसरा उजएन तीसरा लगता है हरिद्वार और चौथा लगता है नासिक तो यहाँ पर इन चार जगों पर ही कुम मेला लगता है अगला कॉश्चन है कि निम्न में से कौन सी धातू बिजली की सबसे अधिक सुचालक है तो बिजली सबसे अधिक चाधी में प्रवाइट होती है अगला कोश्चन कि गोबर गैस के मुख्य रूप से क्या पाय जाता है मतलब कि गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाय जाता है तो ये पाय जाता है मिथेन और मिथेन का जो फर्मूला होता है CH4 होता है बढ़ते हैं आगे अगला कोश्चान है कि स्वतंदर्टा मेरा जनम सिद्धिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा ये किस ने कहा था तो ये कहा गया था लोकमान बालगंगा दर तिलक के द्वारा अगला कोश्चान है कि राजी सभा के सदस्यों का चुनाव कितनी यवदी के लिए होता है तो जो राजी सभा के सदस्यों होते हैं उनका चुनाव 6 वर्ष के लिए होता है इसी तरह जो लोक सभा के सदस्यों होते हैं उनका चुनाव 5 साल के लिए होता है जो लोग सभा के सदर से होते हैं उनकी नियुनतम आयू 25 सालों नी चाहिए लेकिन जो राज सभा के सदर से हैं उनकी नियुनतम आयू 30 सालों नी चाहिए तो ये है इसे सम्मंदित कुछ प्रश्ण अगला है कि हिंदी भासा की लिपी कौन सी है तो हिंदी भांसा के लिपी है देवनागरी अगला कोश्चन कि हमारी अकास गंगा का नाम क्या है तो हमारी अकास गंगा का नाम है दुख्द मेकला या पर इसे मिलकी वे भी करते हैं कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि इसका अकार कैसा है तो इसका आकार सरपील है मतलब कि साप के जैसा लंबा अगला कोश्चन है कि हिंदी भासा का पहला समाचार पत्र कौन था तो ये था उदंड मातंडे अगला है कि तुलसी दास कित राम चरित मानस हिंदी भासा की किस बोली में लिखी गई है तो जो तुलसी दास ज्वारा लिखा गया है राम चरित मानस ये लिखा गया है अवधी में अगला कोश्चन कि हर्याड़ा के राज कभी कौन का लाते हैं तो हर्याड़ा के राज कभी का नाम है उदै भानू हंस आगे बढ़ते हैं अगला कोश्चन की आधनिक उलम्पिक खेलों की शुरुआत कब और कहां हुई थी तो आधनिक उलम्पिक खेलों की शुरुआत हुई थी 1896 में एथेंस में उस्तर में इसको एथेंस कहा जाता था जो की यूनान का हिस्सा था अगला कोश्चन है कि भारत में किस खेल में उलम्पिक में सबसे अधिक बार याने कि 8 बार 68 पदक जीता है तो यह जीता है हाकी में और पहला इस में जीता गया था 1800-1928 में 1928 में पहला पदक आया था अगला कोश्चन है कि भारत ने आखरी बार हांकी में सोन पदक कब और कहां जीता तो ये जीता है रूस में रूस यानि कि मासकों में उनेश सों असी में आखरी बार अगला question है कि दो उलंपिक खेलो का आयोजन कितने वर्सों के बाद होता है तो ये question अमा already cover कर चुके हैं ये होता है प्रती एक चार वर्सों के बाद अगला question कि अंतराश्टी उलंपिक समीति का मुख्याले कहां परिस्त है तो यह है स्विटर्जिलेंड में और जो जगा है उसका नाम है लुसान ये भी पूछा जाता है कि उलम्पिक ध्वज में कितने गोले हैं तो उलम्पिक ध्वज में हैं 5 गोले इस तरह आपने देखा होगा अगला है कि 2012 में उलम्पिक कहा हुए थे तो ये हुआ था लंदन में अगला कोश्चन कि उलम्पिक ध्वज में कितने गोले हैं तो यह है 5 इसको हम अभी बता दिये हैं आपको अगला है कि एक उलम्पिक में सबसे अजिक सौन पदक जीतने वाले खिलाडी का नाम क्या है तो यह है माइकल फ्लेप्स और यह अमेरिका क्या है मरते हैं आगे अगला कोश्चन कि सन 2020 में उलम्पिक खेल कहां होंगे तो 2020 का उलम्पिक होगा टोक्यो में टोक्यो यानि की जपान में अगला की 2012 में उलम्पिक खेलों में एकांस पदक जीतने वाले साइना नेवाल का संबंध किस से है तो साइना नेवाल का केल है बैड मिंटल बारत में उलम्पी खेलों में पहली बार किस वर्ष में भाग लिया था तो यह भाग लिया था भारत ने उन्हें सो में देखी अटारास उचानवे में सुरू हुआ लेकिन भारत ने भाग लिया था उन्हें सो में अगला एक उलंपी खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारती महिला की लाड़ी कौन है यह है करडम मलेश्वरी अगला है कि बैट तू द विधास यानि कि बेदों की ओर लोड चलो कनारा किस ने दिया था तो यह दिया गया था महरसी दयानंद सरसुदी के द्वारा अगला कोईशन की प्रसीत जंडा गीत जंडा उंचा रहे हमारा की रचना किसने की है तो यह किया गया है स्यामल लाल गुप्त पारसत के द्वारा अगला है कि पस्वों में मिल्क फीवर बिमारी किस की कमी के कारड होती है मिल्क फीवर तो यह होता है कैलसियम के कारड अगला कोईशन कि मानों सुरी के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है तो ये किया जाता है गुर्दे द्वारा अगला question कि किस एक मात्र भारतिय को अर्थ सास्तर में नोबेल पुरस्कार मिला है तो ये मिला है अमत्य सेन को ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे पहले किसको मिला तो ये मिला था रबिन्दना टैगोर को और अमत्य सेन को मिला है ये 1998 में अगला है कि भारत रट्न उस्ताद बिश्मिल्ला खा की सवाध ये अंत्र के बादन में विख्यात रहे हैं तो ये हैं सानाई इसका मतलब कि जो बिश्मिल्ला खा थे वो शानाई बजाते थे भारत के अंतिम गवर्नर्ट जनरल कौन थे तो ये थे सी राज गुपाल चारी इनको राजा जी भी कहा जाता था और इन्हीं के बाद जो गवर्नर्ट जनरल वाला पोश्ट था इसको ख़तम कर दिया गया अगला कोश्चन है कि भिलाई इसपात संयत का निमाड किस देश के स्वयोग से किया जा रहा है तो जो भिलाई में इसपात संयत बन रहा है ये रूस के स्वयोग से बन रहा है अगला question कि उत्रे दुरू में भारत के अनुसंदान केंदर का नान क्या है तो जो उत्रे दुरू में भारत का अनुसंदान केंदर है उसका नाम है हिमात्री अगला कोईश्चन की बीसु में माउंटेन एवरेश्ट परवत पर चढ़ने वाले परतम महिला कौन थी तो बीसु के थी जून को तुबाई अगला कोईश्चन की पीलिया किस अंग का रोग है तो पीलिया होता है लीबर या फिर एकरित में यह इसको ही डिस्टरब करता है अगला कोईश्चन की द्रव में सभी दिसाओं में समानदाब पारित करता है या कतन किसका है तो यह है पास्कल के नियम का कि जो द्रव होता है वह अपने जगह से सभी दिसाओं में समानदाब लगाता है अगला कॉश्चन कि क्लोरोफील्ड का खनीज घटक क्या है तो यह है मैगनेसियम LPG के gas में क्या होता है मतलब कि gas में जो गंद होती है वो किसके करण होती है यह होता है butane अगला है कि किसने सरोपरतम असुक के अभिलेखों को पढ़ा था तो यह पढ़ा गया था जेम्स प्रिंसफेस के द्वारा और यह कप पढ़ा गया था 1837 में अगला कोश्चन कि किस बहुत भिच्छू के प्रभावों में असुक ने बहुत धर्म करार किया तो यह थे उपगुप्त जो 261 इस भी पुर्व में असुक ने कलिंग यूद लड़ा उसके बाद जो असुक था वो यूद से इतना आहत हो गया है उन्होंने यूद को कभी 12 में ना करने की जो प्रण था लिया और बाद मुनों से उप गुप्त नामक बहुत भिच्छू से वहां पर दिछ्छा लिया अगला कोश्चन है कि कौन सा मुगल बाद सा असे छिठ था तो यह था अकबर हाला कि अगला कोश्चन है कि अगला कोश्चन कि सबसे पराचीन बेद कहुन है तो सबसे पराचीन बेद है रिग बेद आपको पतारमाच चाहिए कि बेजों की संख्या होती है चार अगला किस सुल्टान ने अपनी राजधानी डिल्ली से डौलताबाद अस्थान्तनेट की तो यह था मुहंमध बिन तुगलक इसने अपनी राजधानी को पहले डिल्ली से लेके डौलताबाद बेजा बाद में फिर दौलताबाद से दिल ली अब मुहमद बिन तुगलक के बारे में जान लीजिए इसे पगला सुल्तान भी कहा जाता है और ये तुगलक बंस का था अगला कोश्चन की प्रथम पंचवर्षी योजना कब प्रारम की गई थी तो पंचवर्षी योजना प्रारम की गई थी 1951 में अब ये पुछा जा सकता है कभी कभी कि 2012 से लेके 2017 में कौन सी पंचवर्षी योजना चल रही है तो ये चल रही है 12 हुई अगला कोश्चन की चीनी यात्री वेंसांग किस बिसुबिद दैले में अधेन किया तो वेंसांग अधेन किया नालंदा में जो कि है बिहार में अब ये भी पूछा जा सकता है कि वेंसांग किस के सासंकाल में बारत आया था तो इंसा अंडाय था हर्ट्स वर्धन के साथ संकाल में अगला question कि कौन सा रख्थ समोग सरोधाता कालाता है मतलब कि सब को दे सकता है यह होता है O जो O गुरूप होता है यह रख्थ किसी को भी दिया जा सकता है अगला है कि मनुस्य के शरीर में कितनी हडिया होती है यह हडिया होती है 206 यू मतलब कि जब मनुस्य बढ़ा हो जाता है तब की counting है अगला question कि सूरी के प्रकास में कौन सा बीटामिन पाहर है तो सूर्य के प्रकास में पाहर है बीटामिन D जो कि हड्डियों के लिए फायदे मंद होता है अगला कोश्चन कि मादा एनफलीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है यह होता है मलेरिया आपको पता होना चाहिए कि जो नर मच्छर होते हैं वो नहीं काटते हैं और इसमें से नुकसान दे होता है मादा के काटने से ह इनके काटने से ही malaria नमक रोग होता है अगला question कि telephone का अविस्कार किशने किया था तो यह किया गया था अलेक्जेंडर ग्राहम वेल के द्वारा देखे परिचाव में अविस्कार से question हमेशा पूछे गए हैं अगला question है कि प्रकास की गती कितनी होती है तो प्रकास की गती होती है 3 into 10 to be power at 8 meter per second अगला question है कि प्रत्वी सुरी का चक्कर लगाती है यह सबसे पहले किशने बताया था तो यह बताया गया था कार पर नीकस के द्वारा अगला है कि प्रकास वर्स का संबंद किस से है तो प्रकास वर्स का संबंद है खगुली दूरी से मतलब कि अगर कोई कह कर रहाए कि इतना प्रकास वर्स दूर है तो इसका मतलब कि वह एक खगुली दूरी बता रहा 거죠 अगला है कि कैंशुणमंदेर कहा प्रिष्तित है तो स्वर दित्वान मंदीर इस्तित है अमरिभ सर में अमरिभ तर कहा है तो पंजाब में अगला question कि 4 मिनार कहा हिस्तित है तो 4 मिनार हिस्तित है है अगला कि कुतूब मिनार कहा हिस्तित है तो कुतूब मिनार है दिल्ली में हिस्तित और कुतूब मिनार के जो उसको बनवाने के बारे में भी question पूछा जाता है तो कुतूब निर्मार का काम सुरू करवाया था कुतू उतमीस और उसी ने कुतुब दीन का निर्माट पूरा करवाया कभी-कभी ये भी पुछा जा सकता है कि ये किस के नाम पर बनवाया गया तो ये कुतुब मिनार था ये कुतुब दीन बक्तियार काकी करके एक वहां पर सूफी संत थे उन्हीं के नाम पर कुतुब मिनार को बन है नई दिल्ली में थो देखिए अगर इंडिय केट पूछता है तो यह दिल्ली में अगर गेट ओफ ऑफ इंडिया पूचे का दो यह मुंबई में है तो आप इस अच्छे देख लेंगे यह defendersं परिच्छाऊ में आयो हैं अगला question और बेहदसान की ताज महल कहां पर इस्थित है, तो यह है आगरा में, कभी कभी ये भी पूचा गया है कि ताज महल को कौन पर की गई थी तो यह की गई थी सिंगापुर में अगला कोश्चन कि सिछक दिवस कम मनाया जाता है तो सिछक दिवस मनाया जाता है पांच सितंबर को अब देखिए यह पांच सितंबर का मतलब क्या है यह इंडिया का सिछक दिवस है मतलब कि भारती में सिछक दिवस कम मनाय लोड में और उन्हींत ऐसे को 70 में हैजनते हुं तो अग्राय कोश्चन के के जनम के रूप में खेल को मना है हिए मैजर ध्यान चन्ड के लिए हुर आधिक का जनम हुआ था के अग्डे to कोश्चन कि बीसो पर्यावरार दिवस कम मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है पांच जून को अब देखिए यह बीसो के लिए है मतलब कि इंडिया में भी मनाया जाता है और बीसो में मनाया जाता है अगला कोश्चन कि करो या मरो का नारा किसने दिया था तो यह नारा दिया गया था दियानंद स्वरस्वति के दौरा जो की आधे समाज के संस्थापक थे और इनके बच्पन का नाम था मूल संकर अगला कोईश्टन की इंकलाप जिंदाबाद का नारा किष्न दिया था तो यह दिया गया था भगत सिंग के द्वारा तो अभी और कुल मिला के 20 कोईशन कबर करना है अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दीजिए और इसी तरह की और भी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले हम बता दें कि इसका और विपायटा लेडिय अप्लोड है सबका लिंक आपको हमारे चैनल के प्लेइलिस्ट में मिल जाएगा अगला कोईशन कि तुम मुझे खून दो मैं तुमें अजादि दूंगा का नारा किष्ञ ने दिया है तो यह दिया गया था नेता जीर장이 मोश के दोरा अगला है कि अराम हराम है यह दिया था यह नरा किष्ञ ने दिया था तो जवार hyvin कर दा दिया था तो लाल बादुर सास्त्री मारो फिरंगीओं को ये किसने कहा था मंगल पांडे मंगल पांडे से मतलब क्या है इनको 1850 की क्रांटी में फासी दे दी गए थी अगला की सरफरोशी गीतまनना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजूए गातिल में है ये नारा किस ने दिया था तो ये दिया गया था राम प्रसाद बिस्मिल के द्वारा अगला की भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है समुद्र गुप्त को जो कि गुपता अंपायर का एक राजा था इसे निपूलियन इसलिए काया जाता है क्योंकि ये गुपता अंपायर का एक महार राजा था ये पूरे भारत में लगबग लगबग जीत चुगा था पूरे भारत को और इससे पहले गुपता काल में कोई भी ऐसा राजा नहीं हुआ था अगला कोईशन है कि सदिप्रता के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज द्वारा मतलब किसके द्वारा किया गया तो ये किया गया था राजा राम मोहन राय के द्वारा अगला कोईशन की रामकृष्ण मिश्ण की अस्थापना किसके द्वारा की गई थी तो ये किया गैदर्षवामी विबेक अनंद के द्वारा महात्मा गादी का जनम दिवस किस्तिती को मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है दो अक्टूबर को और दो अक्टूबर को एक और व्यक्ति का जर्म दिवस मनाया जाता है आप उनका नाम हमें कमेंट करके बताईए दो अक्टूबर को महात्मा गादी के साथ किसी एक और महान व्यक्ति का जर्म दिवस मनाया जाता है आप उनका नाम हमें कमेंट करके जरूर बताईए अगला कोईशन है कि महात्मा गादी का पूरा नाम क्या था तो महात्मा गादी का नाम था मोहंदास करमचन गादी इनका नाम करमचन गादी था और इनके पिदा का नाम था मोहंदास अगला कोईशन की गाधी जी क्यों महात्मा के उपाधी किस ने दी तो ये दिया गया थे इनको रबिंधना टैगोर के द्वारा अगला कोईशन की माई एक्सपरिमेंट विध तुरूथ नामा पुष्तक के लेका कौन है तो ये ते महात्मा गाधी अगला कोईशन की भारत का स्रोच नागलिक सम्मान कौन है तो स्रोच नागलिक सम्मान है भारत रत्न जो की 1924 से दिया जाना शुरू हुआ अगला कोश्चन की फिल्म के छेतर में दिया जाने वाला स्वरोच भारती पुरुसकार कौन है तो यह है दादा साथ फाल के पुरुसकार भारत का स्वरोच बीरता पदक कौन है तो बीरता पदक है परंबीर चक्र और नागलिक सम्मान पूछेगा तो भारत रत्न अगला है कि भारत का सेक्सपियर किसे कहा जाता है तो भारत का सेक्सपियर कहा जाता है काली दास को अगला कोश्चन कि कम्प्यूटर के पिता किसे कहा जाता है यह कहा जाता है चार्ल्स बैबेच को अगला कोश्चन की अंतरिच में जाने वाले प्रथम ब्यक्ति कौन थे तो ये थे यूरी गागरीन और कहां के थे तो ये थे रूस के अगला question कि चन्दमा पर कदम रखने वाला प्रथम बेक्ति कौन था तो चन्दमा पर कदम रखने वाले टे निल आन च्ट्रोंग और इनका भी द्यांथ हो गया बहुत जल्दी में अंतृच में जाने वाले प्रथम भारती उपगरा का नाम क्या है और इसे कब छोड़ा गया था तो प्रथम भारती उपगरा का नाम था आरेबट और इसे छोड़ा गया था 1975 में अगला कोश्चन है कि सुन्युकत राश्ट्रंग के बरतमान नहांसचीव को हुण है तो देखिए ये बान के मून ये पुराना उत्तर है गुटेरस एंटोनियो गुटेरस ये है पुर्तगाल के अगला कोश्चन कि अंतराश्टी महिला दिवास किस्तिती को मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है आठ मार्च को और अगला तथा अंतिम कोश्चन कि गेका रोग किसकी कमी से होता है तो गेका रो और वी वीडियो आल्रेडी अप्लोड है आपको उनका लिंक चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा तो आज की इस वीडियो में इतना है इस्टेडी और जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू